नमस्कार, आज हम वेब रिस्पॉन्सिव पेंशनर सर्विस, जो कि सेंट्रल पेंशन अकाउंटिंग ऑफिस या केंद्रीय पेंशन लेखा कार्यालय, जो कि वित्त मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है, उसके द्वारा ये सर्विस बनाई गई है सेंट्रल सिविल पेंशनर्स के लिए। इस सेवा का लाभ पेंशनर जो रेलवे, डिफेंस, पोस्टल और टेलीग्राफ विभाग से जो लोग रिटायर हुए हैं वो लोग नहीं उठा सकते। ये सिर्फ और सिर्फ सेंट्रल सिविल पेंशनर्स के लिए ये सर्विस बनाई गई है। इस सेवा का लाभ उठाने के लिए आपको पहले सेंट्रल पेंशन अकाउंटिंग ऑफिस की वेबसाइट, जिसका वेब एड्रेस है C P A O dot N I C dot in, मैं आपको करके दिखाता हूँ, C P A O dot N I C dot in. उसके बाद इंटर बटन दबाएंगे और ये वेबसाइट खुलेगी। इसमें आप जब नीचे जाएंगे, यहाँ पे पेंशनर सर्विस करके एक इन्फॉर्मेशन आ रही है और यहाँ पे लॉगिन बटन बना हुआ है। जो लोग पहले से ही इस सर्विस में या सेवा में रजिस्टर्ड हैं वो लोग इस बटन पे क्लिक करेंगे और अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के सबमिट बटन दबा के कुछ इन्फॉर्मेशन, पेंशन से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है वो ले सकते हैं। मैं आपकी सुविधा के लिए पहले से बना हुआ एक यूज़र नेम और पासवर्ड डालता हूँ। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं, सबमिट बटन क्लिक करने के बाद एक पेंशनर डैशबोर्ड खुलता है जिसमें कि चार बड़े कलरफुल ब्लॉक बने हुए हैं। पहले में बेसिक पेंशन, आपकी बेसिक पेंशन कितनी है उसके बारे में बताया गया है। दूसरा जो ग्रीन ब्लॉक है उसमें नंबर ऑफ रिवीजन, यानी कि आपके पेंशन में कितने रिवीजन हुए हैं, कुछ बदलाव जो भी फेरबदल हुए हैं उसके बारे में। तीसरा जो ये ब्लॉक है, यहाँ पे आपको अगर कोई ग्रीवांस, कोई समस्या है पेंशन से रिलेटेड, तो इस बटन पे क्लिक करके आप अपनी जो समस्या है उसको दर्ज करा सकते हैं। और चौथा जो बटन है उसमें लास्ट पेड अमाउंट, यानी कि आखिरी बार आपको कितनी पेंशन प्राप्त हुई है उसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलेगी। हम पहले पहली स्क्रीन पे क्लिक करेंगे। इसमें आप देख सकते हैं एक आपका PPO नंबर और कुछ जो इंफॉर्मेशन सेंट्रल पेंशन अकाउंटिंग के ऑफिस के पास पहले से ही है वो इंफॉर्मेशन यहाँ आपके पास अवेलेबल है। आप इसमें चाहें तो जो इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है उसको भर के सबमिट बटन दबा देंगे तो आपका प्रोफाइल जो है वो अपडेट हो जाएगा। इसमें नेक्स्ट पीओ डिटेल्स हैं, फाइनेंशियल डिटेल्स हैं और बैंक डिटेल्स हैं। हम वापस से होम बटन पे जाएंगे और उसके बाद हम दूसरे बटन पे क्लिक करेंगे, नंबर ऑफ रिवीजन, यानी रिवीजन कितने हुए हैं। इसमें यहाँ ऊपर आप देख सकते हैं current status, no pendency in CPO। इसका मतलब सीपीओ में इस PPO नंबर के अगेंस्ट को, कोई पेंडेंसी नहीं है और सारे एक्शन जो है वो लिया जा चुका है।
नीचे यहाँ पेंशनर डिटेल्स हैं, फिर सर्विस डिटेल्स हैं, फाइनेंशियल डिटेल्स हैं, six CPC details, bank details, PAO details, family pensioner details और सीपीओ की डिटेल्स। ये सारी डिटेल आपके पास यहाँ मौजूद है। अब हम क्लिक करेंगे रजिस्टर ग्रीवांस। अगर पेंशनर को कोई भी दिक्कत है तो वो यहाँ पे रजिस्टर कर सकता है। क्लिक करने के बाद ये फॉर्म खुलेगा, जिसे हम ग्रीवांस फॉर्म कहते हैं। इसमें कुछ जानकारी जो पहले से ही भरी हुई आ रही है, जो हमारे सिस्टम में पहले से ही अपडेटेड है। इसके अलावा कुछ चीज़ें जो जो स्टार मार्क्ड है वो मैंडेटरी है, वो पेंशनर को सिलेक्ट करनी है। जैसे स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ नीचे आकर ग्रीवांस सब्जेक्ट और ग्रीवांस डिस्क्रिप्शन, सब्जेक्ट हमने कुछ ऑलरेडी पहले से ही दिए हुए हैं और नई इन्फॉर्मेशन अगर डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं। उसके बाद ग्रीवांस डिस्क्रिप्शन में आप आपकी जो भी समस्या है उसको लिख सकते हैं। अगला बॉक्स जो है इंटर इमेज टेक्स्ट, जो ये राइट साइड में टेक्स्ट दिख रहा है उसको भर के यहाँ सबमिट कर सकते हैं। साथ ही जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ राइट साइड में, दाहिने साइड में list of previous registered grievance, जो भी आपने पहले अगर कोई ग्रीवांस सीपीओ के सिस्टम में, वेब रिस्पॉन्सिव सिस्टम में रजिस्टर की हुई है, उस पर क्या एक्शन हुआ है, उसके रिमार्क्स आप देख सकते हैं। और अगर आप इससे सेटिस्फाइड नहीं हैं, संतुष्ट नहीं हैं, तो आप लीव फीडबैक का बटन दबा सकते हैं। यहाँ पे अगर आप डिससेटिस्फाइड लिख दें और अपना कमेंट लिख देंगे और उसके बाद अगर सबमिट का बटन दबाते हैं तो आपकी ग्रीवेंस जो है वो दोबारा रीओपन की जाएगी। और ये जो चौथा ब्लॉक है इस पे हम अब क्लिक करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें बैंक नेम, जिस भी बैंक से आप पेंशन ले रहे हैं, सीपीपीसी कोड जो सेंट्रल पेंशन प्रोसेसिंग सेंटर है उस बैंक का, उसका कोड क्या है, आपका PPO number, account number, basic pension, commutation, dearness relief जो भी एप्लीकेबल है, पेंशन पेड आपको कितनी पेंशन मिली है और कितना इनकम टैक्स डिडक्ट हुआ या काटा गया है, और ये पेंशन जो है किस महीने में आपको मिली है, ये इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से देख सकते हैं। अगर आप पिछली जानकारी चाहते हैं तो यहाँ लेफ्ट हैंड साइड पे last 24 payment oblique transaction details available हैं, जिसमें पिछली 24 जो भी पेंशन पेमेंट हुई है आपको उसके बारे में आप देख सकते हैं। यहाँ पे pensioner name, account number, amount, date of deposit, और अगर आप मोर इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे तो और ज़्यादा जानकारी आपको मिल सकती है।
साथ ही साथ आपके दाहिने साइड में जैसा कि आप देख सकते हैं list of S S As issued. S S As का मतलब होता है स्पेशल सील अथॉरिटी, जो कि सेंट्रल पेंशन अकाउंटिंग ऑर्गेनाइजेशन यानी केंद्रीय पेंशन लेखा कार्यालय बैंकों को इशू करता है और उसकी बेसिस पे ही, उसके आधार पे ही पेंशनर को पेंशन प्राप्त होती है। यहाँ पहला जो है वो एसएसए नंबर है, यानी किस संख्या के द्वारा जो है एसएसए बैंक को भेजा गया है, किस तारीख को, किस डेट को भेजा गया है और किस ब्रांच को भेजा गया है या बैंक को भेजा गया है, वो इन्फॉर्मेशन है। इसके साथ ही लिस्ट ऑफ रजिस्टर्ड ग्रीवांसेस जो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, उसकी भी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी। साथ ही साथ वेब रिस्पॉन्सिव पेंशनर सर्विस में कुछ हमने लिंक्स दिए हुए हैं, जैसे पहला लिंक जो है वो जीवन प्रमाण का है। जीवन प्रमाण यानी डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट, जिसमें आप ऑनलाइन अपना लाइफ सर्टिफिकेट जो है वो आप दे सकते हैं। दूसरा जो है वो सी पेन ग्राम यानी centralised pension pensioners grievance redressal and monitoring system. इस पे अगर आप अपनी समस्याएँ हैं तो वो आप इस पे रजिस्टर करके और हमारे पास भेज सकते हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो लॉगिन करने के बाद एक pensioner web responsive pensioner service से प्राप्त कर सकता है। अब मैं आपको बताऊंगा कि आप इस सर्विस में अपना रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। पहले हम लॉग आउट करेंगे इस सिस्टम से और यहाँ वापस जाएंगे। यहाँ लिखा हुआ है नॉट रजिस्टर्ड, यानी कि आप इस सेवा में पहले से ही रजिस्टर्ड नहीं हैं। आप साइन अप बटन पे क्लिक करेंगे। साइन अप बटन पे क्लिक करने के बाद एक नई स्क्रीन खुलेगी जिसमें कि PPO नंबर वो सेंट्रल पेंशन अकाउंटिंग ऑफिस द्वारा दिया जाता है। ये एक 12 डिजिट यानी 12 अंकों का एक नंबर है। मैं एक PPO नंबर यहाँ पे एंटर करता हूँ। उसके बाद आप सबमिट का बटन दबाएंगे। नई स्क्रीन खुलेगी जिसमें दो और इंफॉर्मेशन, डेट ऑफ बर्थ और डेट ऑफ रिटायरमेंट, यानी आपकी जन्मतिथि और रिटायरमेंट, जिस तारीख को आप रिटायर हुए हैं वो इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ भरनी पड़ेगी। उसके बाद आप सबमिट का बटन क्लिक करेंगे। फिर ये एक फॉर्म खुलेगा जिसको हम यूज़र रजिस्ट्रेशन फॉर्म या पंजीकरण फॉर्म कह सकते हैं। पहला इसमें ऑप्शन है यूज़र आईडी। जिस यूज़र आईडी की मदद से आप इस सिस्टम में लॉगिन करेंगे वो आप अपनी पसंद से यहाँ चुन सकते हैं और वो यूज़र आईडी अवेलेबल है कि नहीं है उसको यहाँ आप चेक अवेलेबिलिटी बटन से देख सकते हैं। आप अपनी पसंद का पासवर्ड चुन सकते हैं और उस पासवर्ड को यहाँ अगली लाइन में आपको कंफर्म करना है। PPO number, date of birth और डेट ऑफ रिटायरमेंट, ये आपने क्योंकि पिछली स्क्रीन में भरी थी इन्फॉर्मेशन तो वो यहाँ पे प्रीफिल्ड ये इन्फॉर्मेशन आ रही है। एक सिक्योरिटी क्वेश्चन है जो अगर आप अपना पासवर्ड भूल जाते हैं उस केस में यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन आपको एक सेलेक्ट करना है, कई सारे हमने ऑप्शन दिए हुए हैं और उसका जवाब आपको भरना है जो सिर्फ आपको ही पता रहेगा। मोबाइल नंबर यहाँ क्योंकि स्टार मार्क है तो ये मैंडेटरी यानी ये आपको ज़रूर देनी है इन्फॉर्मेशन। ईमेल आईडी मैंडेटरी नहीं है यानी अनिवार्य नहीं है, पर फिर भी अगर आप हमें अपनी ईमेल आईडी देंगे तो वेब रिस्पॉन्सिव पेंशनर सर्विस के द्वारा हम आपसे संपर्क कर सकते हैं। अगला बॉक्स है वो इंटर इमेज टेक्स्ट, जो ये राइट साइड में टेक्स्ट दिख रहा है उसको आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ क्लिक करने के बाद ये टेक्स्ट चेंज हो जाता है। और सबसे आखिर में क्रिएट माई अकाउंट, इस बटन पे क्लिक करने के बाद आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। मैं फिर से लॉग आउट करता हूँ। यदि आपको अपना PPO नंबर यानी पेंशन पेमेंट ऑर्डर नंबर पता नहीं है और फिर भी आप इस सिस्टम का लाभ उठाना चाहते हैं और तो आप इस ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं जिसमें कि आप अपने बैंक अकाउंट के द्वारा वेब रिस्पॉन्सिव पेंशनर सर्विस में लॉगिन कर सकते हैं। आप यहाँ क्लिक करेंगे, अपना बैंक अकाउंट नंबर डालेंगे जिसमें भी आप पेंशन पा रहे हैं या पाने वाले हैं। सबमिट दबाने के बाद आपका PPO नंबर यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। यदि आप 1990 से पुराने पेंशनर हैं और आपको अपना नया 12 डिजिट यानी कि 12 अंकों वाला PPO नंबर नहीं पता है तो आप यहाँ क्लिक करके जिस भी मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट से आप रिटायर हुए थे उसको सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद उसके अंदर किस पीएओ से आपका पेंशन पेपर प्रोसेस हुआ था वो सेलेक्ट करते हैं और अपना ओल्ड PPO नंबर यहाँ भर सकते हैं। यहाँ नीचे न्यू PPO नंबर क्लिक करने के बाद आपको नया PPO नंबर मिल जाएगा। अगर आप ऐसे पेंशनर हैं जो अभी रिटायर नहीं हुए हैं, रिटायर होने वाले हैं और अपने पेंशन पेपर्स का जो स्टेटस है वो पता करना चाहते हैं तो आप यहाँ जो ऑप्शन है employees who are yet to get PPO number, click here for status from Bhavishya, इस पे जा सकते हैं। यहाँ आप क्लिक करेंगे, उसमें दो चीज़ें चाहिए आपके पास, आपका पैन कार्ड नंबर और डेट ऑफ रिटायरमेंट। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे, ये स्क्रीन खुलेगी। जैसा कि आप देख सकते हैं, in Bhavishya system following status information is displayed to registered users who are about to retire. तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि जो, जो एक्शन है वो क्या है, वो एक्शन कंप्लीट हो गया है कि नहीं हुआ है, किस तारीख को हुआ है और उसके बारे में रिमार्क्स क्या हैं। तो जैसे कुछ चीज़ें मैं आपको बता दूं जो पेंशन प्रोसेसिंग के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है, सर्विस बुक। हर एम्प्लॉय की अपनी एक सर्विस बुक होती है क्या वो वेरीफाई हुई है या नहीं हुई है, हुई है तो किस डेट को हुई है, वो आप आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। फॉर्म सेंड टू रिटायरी यानी कि रिटायरी के पास फॉर्म भेजे गए, रिटायरी यानी कि जो पेंशनर जो रिटायर होने वाला है। Forms filled and send to HAO, क्या आपके फॉर्म भरे गए हैं और हेड ऑफ ऑफिस के पास भेज दिए गए हैं, भेजे गए हैं तो किस डेट को भेजे गए हैं। Filled forms received from retiree, verification of forms by HO यानी head of office, head of office ने क्या आपके पेंशन के फॉर्म वेरीफाई कर दिए हैं या नहीं किए हैं। Forms, calculation sheet and service book send to PAO, head of office के वेरिफिकेशन के बाद पेंशन के जो फॉर्म्स हैं वो पे एंड अकाउंट ऑफिस को भेजे जाते हैं, उसका भी स्टेटस आप यहाँ से देख सकते हैं। PPO जनरेटेड, क्या आपका PPO तैयार हो गया है, उसकी जानकारी यहाँ से मिलेगी। और आखिरी जो है special seal authority issued to bank with a copy to retiree, special seal authority जो है वो केंद्रीय पेंशन लेखा कार्यालय बैंक को इशू करता है, जिसके बाद ही आपकी पेंशन शुरू होती है, तो उसकी जानकारी भी यहाँ से आपको मिल जाएगी। इस सर्विस में फ़िलहाल इतना ही। अगले वीडियो में हम पेंशनर्स को वेब रिस्पॉन्सिव पेंशनर सर्विस या उसके अलावा कोई और भी सेवा जो सेंट्रल पेंशन अकाउंटिंग ऑफिस या केंद्रीय पेंशन लेखा कार्यालय द्वारा शुरू की जा रही है, उसके बारे में हम आपको जानकारी देते रहेंगे। धन्यवाद।